तो फाइनियली Samsung F62 के लिए एक नया software अपडेट Samsung ने रोल आउट कर दिया है आज 1 मार्च 2023 को और बात करें अपडेट साइच की तो 1282 MB का अपडेट है फरवरी 2023 का सेक्योरिटी पैचरी सब्डेट में हमें 1UI 5.1 देखने को मिल जाता दोस्तों जो की एक मेजर UI अपडेट है और इस अपडेट में 1UI 5.1 के काफी सारे नए फीचर्स और इंप्रूमेंट्स किये गए दोस्तों तो आज के इस वीडियो के अंदर कुछ नए फीचर्स और इंप्रूमेंट्स के बारे में मैं बात करूँगा तो वीडियो को अंध तक देखिएगा और लाइक कर देजिएगा इस वीडियो को लाइक टारेट हमनों रखते हैं 125 लाइक 125 लाइक आप लोग कम्प्लीट कर द आते हैं सबसे पहला चेंज है कि अपडेट के बाद जब आप लाश्ट अपडेट चेक करते तो उसका इंटरफेस चेंज किया गया इसके अलाबा जो अपडेट होते समय एप्टिमाइज होता है उसके इंटरफेस को सैमसंग ने इस बार जो है वो रीडिजाइन किया है य यहां पर आप देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज शो कर रहा है फोन का बैटरी परसेंटेज वाच का बैटरी परसेंटेज बड्स का बैटरी परसेंटेज और जो बड्स का कबर है उसका बैटरी परसेंटेज शो कर रहा है यहां पर जो बैटरी स्टेटस है वो लिस्ट म देखने को मिलेगा और यहाँ पर सर्कल में हमें battery percentage देखने को मिलेगा दोस्तों तो कुछ इस तरह से हमें battery percentage देखने को मिलते हैं है तो यहाँ पर काफी यह useful feature एड होगा है इसके बावा conigue 1 में हमें दोने देखने को मिल गैpero और यह यह एक और नया विजिट जो है वो एड हुआ है इस नए अपडेट के अंदर इसके अलाबा बात करें तो वेदर के ने विजिट एड कर दिये गए हैं डाइनेमिक वेदर विजिट देखने को मिल जाता है जो की वेदर के कंडिशन के हिसाब से यहाँ पर जो विजिट है वो शो करता है यहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ पर एनिमेशन भी हमें नया देखने को मिलता है इसके अलाबा अगर हम लोग बात करें तो जब आप कॉल करते हैं तो कॉल करते समय यहाँ पर जो इंडिकेटर आता है उसको सैमसंग ने रीडिजाइन कर द सब्सक्राइब डाइनमीक वेदर रहा है यहां पर ये कुछ चन्जस किये गए है इसके अलाबा अगर बात करें तो नोटिफिकैशन पैनल में कुछ नहें toggle set कर दिए गया है जैसे security and privacy take screenshot तो आप notification panel से ही screenshot को capture कर सकते हैं इसके अलाबा यहाँ पर हमें color correction का एक नया option देखने को मिल जाता है color filter का नया option देखने को मिल जाता है secure wifi का इसके अलाबा settings पर हमें suggestion देखने को मिलते हैं अब कुछ इस तरह से one UI 5.1 update के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इसके अलाबा modes and routines में यहाँ पर theater का एक नया mode जो है वो add कर दिया गया है तो यहाँ पर नया mode add किया गया है इसके अलाबा अगर बात करें तो different modes के लिए अलग-अलग wallpaper पर जो है वो apply कर सकते हैं यह भी एक नया feature add किया गया है इसके अलाबा video call effect में कुछ improvements किये गये हैं और नय features को add किया गया है इसके अलाबा बात करें तो video brightness का एक नया option देखने को मिल गया है यह जो है video player google tv, youtube और netflix में काम करता है जो यहाँ पर brightness है उसको increase कर देता है दोस्तों तो यह भी एक नया feature add किया गया है इसके अलाबा camera में आप जब selfie लेते हैं तो समय आप जो है वो आप जो color tone है उसको change कर सकते है natural या फिर warm तो आप अपने according जो है वो selfie लेते समय जो है वो color tone change कर सकते है इसके अलाबा जो color palette का feature है वो हमें keyboard में भी देखने को मिल जाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं 1UI 5.1 update के बाद इसके अलाबा यहाँ पर animations को improve किया गया है इसके अलाबा अगर आप कोई picture को click करते हैं तो जो shadow और reflection है वो automatic जो है वो hide हो जाएगी इसके अलाबा और भी काफी सारे improvements किये गया है gallery application में तो काफी सारे features और improvements किये गया है दोस्तों तो बहुत ही जल्द इसका एक detail review आएगा दोस्तों जिसमें मैं आपको सबी features के बारे में बताऊंगा दोस्तों साथ ही इस update के बाद कुछ bugs और problems भी हमें देखने को मिल रहे हैं दोस्तों तो update कीज़े अपने device को तो यही था आज की इस वीडियो में उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दीजेगा like channel पे मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैहिंद वंदे बातरम